हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हम लोग कंपेयर करने वाले हैं एप्पल के AirPods Pro 2 को सैमसंग के Galaxy Buds3 Pro के साथ। देखते हैं इनमें से कौन से रहेंगे बेस्ट, सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी, सबसे बेस्ट नॉइस कैंसलेशन किसमें है और सबसे best sound quality, call quality किसमें आपको देखने मिलती है। इस वीडियो के अंदर सारी चीजें एक एक करके हम चेकआउट करेंगे डिटेल में। सबसे पहले बात करते हैं Design, build quality और लुक्स की। यहाँ पे दोनों केसेस को देखते हैं सबसे पहले हम। तो यहाँ पे एप्पल के AirPods Pro 2 जो है वो बिल्कुल बाकी सारे एयरपॉड जैसे ही नजर आते हैं। व्हाइट कलर का यहाँ पे आपको पूरा केस नजर आता है। वहीं पे सैमसंग के Galaxy Buds3 Pro जो है इसमें आपको पेंटेड सरफेस देखने मिलता है, जो कि एक प्रीमियम लुक इसको प्रोवाइड करता है। और यहाँ पे जो लिड है इसका ये भी ट्रांसपेरेंट है, जो कि एक काफी अच्छा लुक आप बोल सकते हैं इसको प्रोवाइड करता है। दोनों ही जो है देखने में काफी अच्छे हैं, बाकी आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है कौन सा आपको ज्यादा अच्छा लगता है। AirPods Pro 2 के अंदर आपको यहाँ पे एक लैनियार्ड पोर्ट मिलता है, जिससे आप कोई स्ट्रिंग लगा के इसको लटका सकते हैं। स्पीकर भी इसके अंदर दिया हुआ है ताकि आप केस को जो है तलाश कर सके साउंड इसमें बजाकर, और लो पावर वगैरह रहेगा तो यहाँ पे ये ऑडियो अलर्ट आपको देगा। AirPods Pro 2 के अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग के साथ साथ मैगसेफ चार्जिंग भी मिलती है, तो अगर आपके पास मैगसेफ चार्जर है उस पर चिपका के आप इसको चार्ज कर सकते हैं। Galaxy Buds3 Pro इसके भी अपने एडवांटेजेस है। आपको यहाँ पे कलर कोडिंग देखने मिलती है, लेफ्ट और राइट बड के लिए अलग अलग कलर दिया है, केस पे भी है और आपको यही सेम चीज जो है बड पे भी यहाँ पे देखने मिल जाती है। तो ये काफी ईजी और कन्वीनियंट होता है, मतलब लेफ्ट वाला बड लेफ्ट जगह पे रखना, राइट वाला बड राइट जगह पे रखना, क्योंकि AirPods Pro 2 भी मैं बहुत टाइम से इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो इसमें क्या हो जाता है, गड़बड़ हो जाती है कभी कभी। जैसे मैंने निकाल दिया, अगर केस ऐसे ही रखा हुआ है और मैं हाथ में लेके उसको जो है एक एक करके रख रहा हूँ तब तो अलग बात है, बट अगर मैंने दोनों बड्स को निकाल लिया हाथ में और फिर केस में डालने का तो कभी कभी मैं उल्टे रख देता हूँ उसको। Galaxy Buds3 Pro के अंदर भी आपको AirPods Pro 2 जैसे ही वायरलेस चार्जिंग देखने मिलती है, और सैमसंग का फोन है अगर आप उसके साथ इस्तेमाल कर रहे हो तो रिवर्स वायरलेस चार्जिंग उन फोन के अंदर आती है, तो उसके बैक पे रख के भी आप इनको चार्ज कर सकते हैं। बड्स की अगर बात करें तो दोनों ही इन ईयर टाइप के बड्स है, दोनों के अंदर सिलिकॉन टिप्स आपको देखने मिलती है एंड में। लेकिन ये जो सिलिकॉन टिप्स है इसको जब मैंने निकाल कर चेक किया दोनों ही ईयरबड्स के, तो Galaxy Buds3 Pro के जो सिलिकॉन टिप्स है वो ज्यादा बेटर क्वालिटी के when compare to AirPods Pro 2। दोनों ही बड्स के अंदर आपको पिंच और स्वाइप जेस्चर देखने मिलता है, लेकिन यहाँ पे Galaxy Buds 3 के जो साइड्स है ये फ्लैट होने की वजह से स्लाइड करना और पिंच करना जो है ये आसान है। यहाँ पे एक ट्रायंगुलर शेप आपको देखने मिलता है जिसमें थोड़ी सी आसानी हो जाती है, और स्वाइप भी आप करेंगे वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए तो it is a lot easier than AirPods Pro 2। Galaxy Buds3 Pro के अंदर आपको यहाँ पे ब्लेड लाइटिंग भी मिलती है, आप चाहे इसको ऑन रख सकते हैं, पल्सेटिंग रख सकते हैं, ऑफ रख सकते हैं, ऐसी कोई चीज AirPods Pro 2 के ऊपर नहीं देखने मिलती। बट ये एक एस्थेटिक चीज है, आपको देखने में पसंद आती है नहीं आती आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट एक एडवांटेज है Galaxy Buds3 Pro के पास यहाँ पे कि AirPods Pro 2 जो है ये IP54 dust and water resistant है, जबकि Galaxy Buds3 Pro के अंदर आपको मिलती है IP57 की रेटिंग। तो थोड़ा सा इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है when compare to AirPods Pro 2 अगर आप जिम में इस्तेमाल करते हैं या स्पोर्ट्स एक्टिविटी के लिए। अब इनकी स्पेसिफिकेशंस और इनकी technology जो इसके अंदर है उसकी बात करते हैं तो Galaxy Buds3 Pro इनके अंदर आपको ब्लूटूथ 5.4 देखने मिलता है, वहीं पे AirPods Pro 2 के अंदर आपको ब्लूटूथ 5.3 देखने मिलता है। तो इस मामले में Buds3 Pro के पास एक एडवांटेज है। AirPods Pro 2 के अंदर आपको सिंगल स्पीकर देखने मिलता है, वहीं पे Galaxy Buds3 Pro के अंदर आपको टू वे एनहांस स्पीकर्स देखने मिलते हैं। Galaxy Buds3 Pro के अंदर सैमसंग ने दिया है 24 bit hi-fi sound with 96 kilohertz sound. वहीं पे AirPods Pro 2 के लिए अभी एक एप्पल ने अपडेट पुश किया जिसके अंदर आपको 16 बिट और 48 किलोहर्ट्ज का साउंड देखने मिलता है। तो इस मामले में भी एडवांटेज है सैमसंग के पास, लेकिन आगे जाके चेक करेंगे हम कि दोनों में साउंड में एग्जैक्टली क्या फर्क आता है इसकी वजह से। Wearing Comfort की बात करते हैं गाइस, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप बड्स लेते हो इतने महंगे तो दिन भर पहनोगे भी उनको। तो सैमसंग के जो Galaxy Buds3 Pro है या एप्पल के AirPods Pro 2 है, दोनों में आपको इक्वल लेवल ऑफ कंफर्ट देखने मिलता है। दोनों ही ईयरबड्स जो है बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है और जो प्राइस आप उनके लिए पे कर रहे हो उसमें आपको कंफर्ट में दोनों ही ईयरबड्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। अब इनके अंदर जो Features दिए हैं, जो मीडिया कंट्रोल है उसके बारे में बात करते हैं। दोनों के अंदर जो ANC control है, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन ऑन करने का, ऑफ करने का, ये जो है बहुत सिमिलर है। दोनों ही के अंदर आपको पिंच करना होता है ईयरबड्स को। वॉल्यूम अप डाउन करना भी जो है दोनों में सिमिलर है। फिंगर को स्वाइप अप या स्वाइप डाउन करना है वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए, और कॉल रिसीव एंड करने के लिए भी आपको दोनों में सिमिलर ही तरीका इस्तेमाल करना है पिंच करने का ईयरबड्स को। लेकिन Features में काफी सारे डिफरेंसेस है। Samsung Galaxy Buds3 Pro के अंदर इन्होंने काफी सारे एआई Features भी दिए हैं। ये एआई का इस्तेमाल करते हैं to adjust sound according to your fit. तो आपके कान में जैसे ये ईयरबड्स बैठते हैं, आपका कान का जो भी शेप है उसके मुताबिक ये एआई की मदद से प्रॉपर साउंड को ऑप्टिमाइज करेगा आपके कान के लिए। इसके अंदर आप लाइव ट्रांसलेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका फोन रख के आप लाइव ट्रांसलेशन डायरेक्टली अपने ईयरबड्स में सुन सकते हो। लेकिन ये लाइव ट्रांसलेशन काम कैसे करता है Galaxy Buds3 Pro के अंदर, ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे S24 Ultra के अंदर आपको इंटरप्रेटर नजर आ रहा है। इंटरप्रेटर बेसिकली क्या करता है, आप किसी से बात कर रहे हो, कॉन्वर्जेशन कर रहे हो, तो उसकी जो भी लैंग्वेज रहेगी वो आपकी लैंग्वेज में आपको ये जो है ट्रांसलेट करके Audio के फॉर्मेट में एज वेल एज टेक्स्ट के फॉर्मेट में बताता है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने हिंदी सेलेक्ट करके रखा है, ऊपर चाइनीज सेलेक्ट करके रखा है, यहाँ पे दिखा रहा है मेरे बड्स, क्योंकि यहाँ पे जो बड्स है उनके थ्रू डायरेक्टली मुझे वो ट्रांसलेशन सुनाई देने वाला है। मुझे अपने फ़ोन की तरफ देखने की भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे एक डेमोन्स्ट्रेशन मैं आपको इसका बताता हूँ। अब मैंने यहाँ पे इस फ़ोन के अंदर एक चाइनीज़ मूवी लगाई हुई है और उसके अंदर उसका एक डायलॉग है जिसको हम यहाँ पे ट्रांसलेट करेंगे।
深夜竹叶叶叶翠，秋春叶声声声寒。
जीवन धीरे धीरे दादा शरद ऋतु वसंत रात, वसंत हवा ठंड।
मुझे अपने फ़ोन की तरफ देखने की भी ज़रूरत नहीं है और मैं जो कुछ बोलूँगा वो सामने वाले को मुझे सुनाना है या दिखाना है तो वो भी बड्स के जरिए से ही फोन के अंदर चला जाएगा और फोन के डिस्प्ले पे वो पढ़ सकता है, फोन के स्पीकर से सुन सकते हैं। इसमें लिसनिंग मोड और कॉन्वर्सेशन मोड भी इन्होंने दिया है। तो अगर आप किसी से बात कर रहे हो सॉन्ग सुनते हुए या कोई भी वीडियो देखते हुए, तो ऑटोमेटिकली बात करने के वक्त जो इसकी वॉल्यूम है वो कम हो जाती है। इसके लिए आपको ये वॉइस डिटेक्ट फीचर को ऑन कर लेना है। सायरन डिटेक्ट भी है जिससे सायरन्स को भी डिटेक्ट करेगा और ANC मोड को चेंज करेगा। तो यहाँ पे मैं वॉइस डिटेक्ट को ऑन कर देता हूँ और अब हम पीछे चले जाते हैं। अब जब मैं बात कर रहा हूँ तो देखिए ऑटोमेटिकली इसने एम्बिएंट मोड में स्विच कर लिया। मैं एक सेकंड के लिए चुप होता हूँ तो यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन में चला जाता है और जैसे मैं बात करने लगता हूँ तो यहाँ पे ये जाता है एम्बिएंट साउंड मोड में, ताकि मैं जिस किसी से बात कर रहा हूँ मैं आराम से बात कर सकूँ और मुझे उसमें कोई डिस्टर्बेंस ना हो और उसकी आवाज़ भी मुझे क्लियरली सुनाई दे। और इसके बाद यहाँ पे जो सायरन डिटेक्ट है, इसमें अगर कोई सायरन का आवाज़ प्ले होता है तो अगेन ये यहाँ पे एम्बिएंट साउंड मोड पे जाएगा ताकि एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन ऑफ हो जाए और आपको सराउंडिंग का साउंड सुनाई दे, वो भी चेक कर लीजिए।
एप्पल के AirPods Pro 2 के अंदर भी ईयर टिप फिट टेस्ट होता है, जिसमें आप इनको कान में पहनेंगे और एक टेस्ट रन करेंगे तो आपके कानों के मुताबिक ये AirPods Pro 2 को ऑप्टिमाइज करेगा। AirPods Pro 2 के अंदर आपको पर्सनलाइज वॉल्यूम मिलती है, जिसमें आपकी पर्सनल प्रेफरेंस के हिसाब से वॉल्यूम को एडजस्ट किया जाता है। इसमें भी कॉन्वर्जेशन अवेयरनेस है, जैसे Galaxy Buds3 Pro में है, आप किसी से बात कर रहे हो, कुछ गाना वाना सुनते टाइम तो वॉल्यूम कम हो जाती है इसकी भी। और इसमें भी लाउड साउंड रिडक्शन आपको देखने मिलता है। इसमें ट्रांसपेरेंसी मोड के अंदर अगर कोई लाउड साउंड आता है तो वो लाउड साउंड की वॉल्यूम कम हो जाती है, ताकि आपके कानों में बुरा इफेक्ट ना पड़े। दोनों ही ईयरबड्स के अंदर आपको हेड ट्रैकिंग देखने मिलता है। आप इनको पहन के कोई भी वीडियो वगैरह देख रहे हो, मूवी देख रहे हो, तो आपके हेड को ये ट्रैक करेंगे। Samsung Galaxy Buds3 Pro के अंदर आपको 360 डिग्री Audio मिलता है, सभी तरफ से आपको साउंड आएगा, जहां भी आप सर घुमाएंगे हेड ट्रैकिंग की मदद से वहां से आपको साउंड आएगा। और सेम चीज आपको AirPods Pro 2 के अंदर भी मिलती है, उसको एप्पल बोलता है personalise spatial audio. AirPods Pro 2 के अंदर आपको वॉइस आइसोलेशन मिल जाता है, जिसको आप जैसे फोन पे डायरेक्टली वॉइस आइसोलेशन यूज कर सकते हैं, वैसे AirPods Pro 2 के अंदर भी यूज कर सकते हैं। अभी अभी इसका अपडेट आया है। और हेड जेस्चर का भी अपडेट आया है, जिसमें आप कॉल पिकअप या एंड करने के लिए अपने सर को नॉड करेंगे तो कॉल पिकअप और एंड आप कर सकते हैं। अब मेन चीज पे आ जाते हैं दोस्तों, जो है ANC performance. Active noise cancellation का परफॉर्मेंस में ना सिर्फ एक्टिव नॉइस कैंसलेशन बल्कि ट्रांसपेरेंसी मोड दोनों को ही मैंने टेस्ट किया इन नॉइजी एनवायरनमेंट। और इन दोनों चीजों को एक्सटेंसिवली टेस्ट करने के बाद और अपने टीम से भी टेस्ट करवाने के बाद हम इसी कंक्लूजन पे आए हैं कि Samsung Galaxy Buds3 Pro का जो एक्टिव नॉइस कैंसलेशन है और जो ट्रांसपेरेंसी मोड है, it is superior than Apple के AirPods Pro 2। आपको ये चीज खुद एक्सपीरियंस करके ही पता लगेगी, मेरे बोलने से आपको समझ में तो आ जाएगा, but you will have to go to a store, वहां पे जाके आपको देखना पड़ेगा पहन के, या आपको ट्राई करना पड़ेगा किसी फ्रेंड के पास, तब आपको एक्चुअल डिफरेंस समझ में आएगा। बैक टू बैक हमने टेस्ट रन किए दोनों ही के ऊपर अलग अलग नॉइजी एनवायरनमेंट्स के अंदर, और तब हमको समझ में आया कि Samsung Galaxy Buds3 Pro का जो नॉइस कैंसलेशन है, जो एम्बिएंट मोड है, वो बेटर है when compare to Apple के AirPods Pro 2 का नॉइस कैंसलेशन और ट्रांसपेरेंसी मोड। अब और एक मेन चीज के ऊपर आ जाते हैं जिसके लिए हम ईयरबड्स लेते हैं, जो है एक तो Call Quality और दूसरी है Audio Quality, साउंड क्वालिटी कैसी है। देखिए Call Quality जो है दोनों ही ईयरबड्स में फैंटास्टिक है, आपको जो है एकदम हाई एंड की Call Quality दोनों ही के अंदर देखने मिलेगी। मल्टीपल माइक्स है दोनों के अंदर, जिसकी वजह से एनवायरनमेंट का नॉइज जो है अच्छे से ही कैंसिल करते हैं और सामने वालों को आपकी आवाज जो है बहुत ही क्लियर सुनाई देती है दोनों के अंदर। लेकिन साउंड और म्यूजिक क्वालिटी के अंदर जो बेटर साबित हुआ है हमारे टेस्ट के अंदर, जितने बार भी हमने again back to back test किए, एक ही सॉन्ग को दोनों ईयरबड्स पे बैक टू बैक टेस्ट किया, मूवीज टेस्ट की, उसके अंदर जो better sound quality, better output, louder volume, better bass और बेटर वोकल, सारी चीजों में जो बेटर साबित हुआ है वो है सैमसंग के Galaxy Buds3 Pro। AirPods Pro 2 जो है ये भी अच्छे हैं नो डाउट, लेकिन जो सुपीरियर परफॉर्मेंस देता है, जो सुपीरियर क्वालिटी दे रहा है, वो Buds3 Pro ही दे रहा है। Battery life की बात करें तो दोनों के ऊपर जो Battery life है वो सिमिलर आपको देखने मिलती है।
बड्स की भी और केस के साथ बड्स की जो Battery life निकलती है वो भी सिमिलर है। Battery life के मामले में आप डिसअपॉइंट नहीं होंगे, दोनों की Battery life बहुत अच्छी है। रही बात Pricing की, तो आपको एप्पल के AirPods Pro 2 जो है ये twenty four thousand nine hundred rupees की इसकी एमआरपी है। वहीं पे सैमसंग के Galaxy Buds3 Pro जो है ये अवेलेबल है for nineteen thousand triple nine rupees. दोनों ही के ऊपर कैशबैक ऑफर्स है, लेकिन कैशबैक के बाद भी दोनों के बीच में जो है five to six thousand rupees का डिफरेंस रहता है। Verdict की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे at a lower price Samsung Galaxy Buds3 Pro के अंदर आपको better noise cancellation, better transparency mode जैसे मैंने अभी बताया आपको, और बेटर साउंड आउटपुट देखने मिल जाता है। कुछ Features इसमें ज्यादा है, कुछ Features इसमें ज्यादा है, लेकिन अगर वैल्यू फॉर मनी की बात करें दोनों के बीच में कौन सी है तो वो है सैमसंग के Galaxy Buds3 Pro। क्या आपने एक्सपीरियंस किया है इनमें से कोई भी ईयरबड्स को? मुझे कमेंट करके जरूर बताना। AirPods Pro 2 या Samsung Galaxy Buds3 Pro, इनमें से आपकी चॉइस कौन सी रहेगी? अगर आपने सुना है तो उसके बारे में भी आप लिख के बता सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका आज का वीडियो पसंद होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.